सभी मीन राशि के भाई बहनों का सादर अभिवादन। आज हम समझने जा रहे हैं केतु के शुभ प्रभाव को, कैसे यही केतु अब समय आ चुका है जो हमारे जीवन में हमको सफलता के श्रेष्ठ मुकाम तक पहुंचा जाए। कौन से वो कार्य हैं जो केतु के द्वारा हमारे जीवन में बनने जा रहे हैं, इस बात को हम समझेंगे। साथ ही साथ इस बात को भी समझने वाले हैं कि किस उपाय के माध्यम से ये केतु हमारे लिए बहुत सकारात्मक परिवर्तन हमारे जीवन पर ला सकते हैं। एक एक बातों को समझिएगा, ध्यान रखिएगा। आपके अपने मीन राशि से ठीक सप्तम भाव पर केतु देव विद्यमान है। 30 अक्टूबर सन 2023 का वो दिन था जिस दिन इनका गोचर प्रवेश आपके सप्तम भाव पर हुआ था और अभी ये पूरे के पूरे मई 2025 तक रहेंगे, मतलब काफी लंबा समय बचा हुआ है। और इस समय पर यदि हमने इस केतु को जाना, इसको समझ लिया, तो समझिए आधा जंग तो हमने आज इस वीडियो में ही जीत लिया। समझिएगा, केतु के पास एक धर्म की ध्वजा होती है, एक ध्वजा केतु के पास है, अर्थात ये जिस भाव पर होते हैं उस भाव पर हमको फतेह, हमको जीत प्राप्त होती है। देखा जाए तो दसम भाव से दसम भाव होने के कारण सप्तम भाव आपका कर्म क्षेत्र है, आपका करियर है, आपका दाम्पत्य जीवन है, पार्टनरशिप संबंधी कार्य है और यही आपके बिजनेस को भी रिप्रेजेंट करने वाला स्थान होता है। अर्थात ये बात तो फिक्स हो गई कि हमको ध्वजा मिलेगी, हमको जीत और सफलता जरूर प्राप्त होगी अपने सप्तम भाव से रिलेटेड सारे इवेंटों को लेकर। अब लेकिन प्रॉब्लम क्यों आ रही है, क्यों अभी तक जब 30 अक्टूबर से आए हैं उसके बाद भी अभी प्रॉब्लम क्यों चल रही है, इसका दो कारण है। प्रथम कारण आप समझिएगा, राहु के पास ऊपरी हिस्सा है और केतु के पास नीचे का हिस्सा होता है। इनके पास हाथ है, इनके पास पैर है और इनके पास दिल होता है। अर्थात एक माँ के दिल के समान इस केतु का स्वभाव होता है। लगातार कोई बच्चा किसी कार्य को करने के लिए, अर्थात मान लीजिए एक जगह आग जल रही है, वो बच्चा बार-बार दौड़ करके आग के समीप जाता है, माँ उसे खींच करके लाती है, फिर वो बच्चा जाता है, माँ फिर से उसे खींच कर लाती है। बच्चे को लगता है कि माँ मुझे मेरे मनोनुकूल कार्य को करने नहीं दे रही है, लेकिन उस बच्चे को क्या पता कि माँ का दिल कैसा है। माँ तो ये सोच रही कि मेरा बच्चा कहीं झुलस न जाए, कहीं वो आग में जल न जाए, और इस कारण से बार-बार रोकने का यह कार्य करती है। और ठीक इसी प्रकार से केतु आपके सप्तम भाव पर हैं, जो आपको आगाह करना चाहते हैं, आपको सतर्क करना चाहते हैं कि बेटा या बेटी अभी सामने कोई विपत्ति का समय चल रहा है, थोड़ा सा रुक जाइए, इस समय पर अपने निर्णय को लीजिए, अपने पुनराविचार कीजिए अपने निर्णय पर और तब आगे बढ़िए। शायद इसी कारण से ये माँ के दिल के समान इस केतु का प्रभाव होता है। दूसरे तरफ से समझा जाए तो अभी गुरु और केतु का एक षडाष्टक योग चल रहा है, जिसके कारण से ये आपको 100% का रिजल्ट देने में सक्षम नहीं है। क्या चल रहा है इसको समझिएगा। गुरु देवता ठीक जो आपके मीन राशि के अपने ही राशि के जो स्वामी बनते हैं, यही है देवगुरु बृहस्पति। और बृहस्पति का प्रभाव आपके धन भाव पर है। देखा जाए तो गुरु से गिनिए 1 2 3 4 5 6, छठवें भाव पर केतु बैठे हैं। केतु से गिना जाए तो 1 2 3 4 5 6 7 8, अष्टम भाव पर गुरु बैठे हैं। छह और आठ का कॉम्बिनेशन मिला, इसे षडाष्टक योग कहा जाता है। ज्योतिष शास्त्र में इसे बहुत अच्छा योग नहीं माना जाता, कोई ना कोई रुकावट, परेशानी, डिप्रेशन, तनाव का हमें सामना करना पड़ता है। उस हिसाब से क्या ये परिवर्तन का समय है? तो हाँ, एक मई सन 2024 का वो डेट होगा जिस दिन देवगुरु बृहस्पति आपके द्वितीय भाव को छोड़ करके तृतीय भाव पर अपना गोचर कर जाएंगे। एक मई से लेकर के पूरे 25 तक रहेंगे, मई 25 तक, और केतु देवता भी मई 2025 तक रहेंगे। अब इस समय पर होगा क्या, जैसे गुरु देवता पहुंचेंगे तीसरे घर पर, एक दो तीन चार पांच, इनकी पंचम दृष्टि पड़ जाएगी केतु पर। अब केतु को यहां पर बल मिल गया। केतु एक स्वयं त्यागी है, एक सन्यासी है, एक फकीर है, एक महात्मा है, और गुरु देवता स्वयं धर्म के कारक माने गए हैं, धार्मिक ग्रह माने गए हैं गुरु को, भाग्य के कारक माने गए हैं गुरु को। अब ये समझिए दोनों का कॉम्बिनेशन, गुरु की दृष्टि आ जाएगी, केतु को एक बल मिल जाएगा। भाई अब हमारे समान यदि कोई व्यक्ति हमें मिल जाता है, कितने हमें प्रसन्नता की प्राप्त होती है। ठीक इसी प्रकार से केतु को ही प्रसन्नता मिलेगी, अर्थात जो कार्य आपके व्यापार में आपको प्रगति पथ पर अग्रसित होते हुए नहीं देख पा रहे हैं आप, यहाँ पर एक सुनियोजित ढंग से आपको सफलता दिला सकते हैं। कैरियर स्थान के लिए अगर देखा जाए तो कैरियर में एक मुख्य अवसर आपको प्राप्त हो सकता है, कोई बड़ा अचीवमेंट आपको निकाल करके दे सकते हैं। काफी लंबे समय से यदि कर्म क्षेत्र में हम उन्नति नहीं कर पा रहे हैं, अब भाई दसम से दसम भाव होने के कारण केतु देव आपके साथ में रहेंगे। यदि हम अपने जो दाम्पत्य जीवन है, पारिवारिक जीवन में कोई अशांतियां बनी हुई हैं, किसी कारण से तनाव डिप्रेशन का समय चल रहा है, उससे हम बाहर निकल पाएंगे। अब केतु के पास वो सब साम्राज्य आएगा, सप्तम भाव आपके पार्टनरशिप में भी एक सफलता दिला जाएगा। कोई नया पार्टनर आपके साथ जुड़ सकता है, चाहे वो आपके वैवाहिक जीवन में हो। यदि आप वैवाहिक जीवन आपका समाप्त हो चुका है, नया पार्टनर आप खोज रहे हैं, वहां किसी का ऐड हो जाना, या फिर अपने बिजनेस, अपने कैरियर में भी एक नए पार्टनर की प्राप्ति आपको हो सकती है जो आपके लिए सहयोगी हो। वास्तव में देखा जाए तो सप्तम भाव हमारे मित्र का होता है, अर्थात मित्रों का साम्राज्य, मित्रों का संबंध हमसे बनेगा, जिससे हम अपने जीवन में बेहतर विकल्प को निकाल करके ले पाए। इस केतु को समझने के लिए समझना होगा इस पेन को आपको। जैसे कि ये पेन हमने बंद कर दिया तो ये जो दिख रहा है, ये ऊपर का जो हिस्सा, इसे हमने मान लीजिए यहाँ ऐसे लगा लिया, आपको ये ऊपर का कवर दिखेगा, ये ढक्कन दिखेगा, लेकिन वास्तविक में काम कौन करता है? ये केतु काम करता है, अर्थात यहाँ पर से काम होता है। यही इस, यही हमारे केतु देव महाराज हैं जो दिखना नहीं चाहते। जो दिख रहे हैं वो कौन है? राहु हैं। जो नहीं दिख रहे हैं, जो वास्तविकता में जो काम कर रहे हैं कौन है? केतु हैं। और यही केतु आपके सप्तम भाव पर है। कैरियर, बिजनेस, व्यापार में भी एक बहुत अच्छा काम आपका बना सकते हैं, इस बात को कभी मत भूलिएगा।
हमारे घर में जो नल आता है, जो पाइप, जो पानी चलता है, हम नल चालू करते हैं, पानी वहाँ से गिरने लगता है। लेकिन क्या आपको पता है जो नल का जो रूट है, जो जड़ है, वो पाइपों के माध्यम माध्यम से अंडरग्राउंड होकर के फैला हुआ है और वहाँ पर केतु का स्थान माना गया है। हमारे घर के कॉर्नर में केतु का स्थान होता है और जो घर हम रहते हैं सब जगह तो हमने साफ सफाई कर लिया, लेकिन इसीलिए कहा जाता है घर के कॉर्नर को आप बहुत ध्यान से अब देखिए, किसी कमरे के कॉर्नर को, वहाँ केतु का स्थान माना गया है। अब इस केतु को विशेष प्रभावी बनाने के लिए हम कौन से उपाय कर सकते हैं, ध्यान से समझिएगा। जो आपके पितृगण हैं, जो आपके पूर्वज हैं, ये साक्षात केतु हैं। इसलिए अमावस्या के दिन अपने पूर्वजों के नाम पर, पितरों के नाम पर मंदिर में दान जरूर कीजिएगा, किसी ब्राह्मण को भोजन जरूर कराइएगा या किसी जरूरतमंद की सहायता करके भी आप इस केतु को प्रभावी बना सकते हैं। इसके अलावा जो हमारे जो कुल के देवी देवता होते हैं, हमने आपको कहा कि केतु जड़ है, वास्तविकता में जड़ कहाँ पर है? हमारे जो जो पूर्वज हैं वो किस देवी देवता की आराधना करते हैं, क्योंकि उसी के ब्लड है ना हम, तो वहाँ पर पता कीजिए, आपको ज्ञात होगा तो अपने कुल देवी देवता का पूजा करना, उनका अनुसरण करना आपके जीवन को श्रेष्ठ बना सकता है। इसके अलावा भगवान श्री गणेश जी महाराज साक्षात केतु के शुभ प्रभाव में वृद्धि करने वाले हैं, केतु के जो नेगेटिव प्रभाव है उसको कम करने वाले हैं। इसका मुख्य कारण ये होगा कि गणेश जी स्वयं विघ्न हरण मंगल करण करने वाले हमारे देवता होते हैं, जिन पर इनकी सवारी होती है, जो मूसक की सवारी है, यही है हमारे केतु देवता। और जब हम भगवान श्री गणेश की पूजा करते हैं, भगवान गणनायक की हमें कृपा तो मिल ही गई, साथ ही साथ इस केतु के प्रभाव को हम कई गुना वृद्धि कर सकते हैं, अर्थात इनकी कृपा की जो दृष्टि है उसको प्राप्त करके अपने जीवन को बहुत ज़्यादा सकारात्मक और सफल बनाने में ये केतु देवता हमारे बहुत काम के एक ग्रह हो सकते हैं। जबकि आपको बता दें ज्योतिष में ये केतु को सबसे अंतिम में लिया जाता है, क्योंकि आप देखेंगे कितने भी आप यूट्यूब देखें, कितने भी आप कार्यक्रम देखें, उन सब में बाकी सभी ग्रहों की चर्चा होगी, केतु को बहुत कम ही लिया जाता है, जबकि वास्तविक ये जड़ है। देखा जाए तो जड़ पर कोई काम करना नहीं चाहेगा तो कैसे वो इमारत खड़ी होगी भाई। हम जब घर का निर्माण करते हैं तो पूरा काम सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, बेस में होता है, नींव में होता है। जिसका नींव कमज़ोर हो गया तो वो महल भी यदि खड़ा हो जाए तो गिरने में टाइम नहीं लगता। अर्थात इस केतु को आप मजबूत कीजिए, जो उपाय बताए इसे कीजिए, देखिए ये आपके जीवन में कितना कुछ चमत्कार करके आपके काम को बना सकता है। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। बहुत मोटिवेशन मिलता है हमें कि मीन राशि ने हमें सराहा है, हमने अच्छा कार्य किया है। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।